हम गिर जाते हैं और निराश हो जाते हैं सक्सेस का यश का सबसे बड़ा शत्रू है निराशा यदि निराश हो जाओगे तो सब कुछ खो बैठोगे जब भी निराश हो जाना तो बस मा जिराफ को याद कर लिना है जब मा जिराफ अपने बच्चे को जन देती है तो माता जिराफ बड़ी उंची होती है और बच्चा उचाई से जोर से जमीन पर गिर जाता है और जैसे बचारा समझने का प्रहत्म करता है कि मैं कहां गिर गया तब तक वो माँ उस बच्चे के ऊपर खड़ी रहती है और उसको बहुत जोर से लात मारती है उरते हुए बच्चा जाकर कहीं और गिर जाता है और बस अपनी सुदबुद दुबारा इकटा करने का प्रेत्न करता है फिर माँ उसके ऊपर आकर खड़ी रहती है और दुबारा इक बड़ी चोर से लात मारती है बच्चा समझ जाता है कि यदि मैं कुछ न करूँ न तो लात खाते रहना पड़ेगा अपने बड़े ही कमजोर पैरों पर खड़े रहने का प्रेत्म करता है उजीराफ का बच्चा फिर दुबारा माँ आकर उसको लात मारती है बच्चा फिर गिर जाता है और समझ जाता है कि यदि मैं खड़े रहकर भागू नहीं तो बस लात खाते रहना पड़ेगा जीराफ का ये बच्चा तेजी से भागने का प्रेत्म करता है और तभी माँ आकर अपने बच्चे को चूमती है, अलिंगन करती है माँ जीराफ भली भाती जानती है कि जंगल में बड़े खुखार पशु है शेर, लोमडी, इत्यादी जो नवजात प्राणियों का मास बड़ा पसंद करते है और माँ जीराफ तो बच्चे के साथ, उस शेशु के साथ हमेशा नहीं रह सकती तब अगर वो बाहर चली जाए तो इस बच्चे की रक्षा कौन करेगा इसलिए सबसे पहले जैसे उसका जन होता है उसको लात मारती है ताकि वो उठना सीखे दुबारा लात मारती है ताकि उसे उठने की जो क्रिया है वो याद रहे दुबारा लात मारती है ताकि केवल उठे नहीं, दौड़ना प्रारंब करे जीवन में कई बार चुनोतिया आएंगी चैलेंजेस आएंगी और हम गिरेंगे हम फेल होंगे लेकिन माजिराब और उसके बच्चे को याद कर लेना चाहिए जब भी चुनोतियां आएं जब भी चैलेंजेस आएं जितनी बार भी आप गिरो उठना सीखो उस बच्चे से उठना सीखो उठके खड़े रहना सीखो खड़े रहके भागना सीखो अगर उठोगे खड़े रहोगे भागना सीखोगे तब यश सक्सेस के उँचे से उँचे शिखर पर पहांचना सीखोगे